नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वीकली न्यूज़ एनालिसिस प्रोग्राम में। This video is presented by Borthakur IAS Academy YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम 9th जुलाई से लेकर 15th जुलाई तक जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ पब्लिश हुए हैं उन सभी को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो आपके UPSC examination as well as apsc यानी कि स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए बेनिफिशियल है। हमारे न्यूज़ के sources generally the Hindu, PIB, the Assam Tribune, the Indian Express, Live Mint, Down to Earth, ये सारे न्यूज़पेपर होते हैं जहां पर भी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल्स आते हैं। We pick up article from there and present you here in simple form. तो आइए देखते हैं इस वीडियो में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक होगा India gets elected to intergovernmental committee of UNESCO 2003, यानी कि इंडिया इंटरगवर्नमेंटल कमेटी जो कि यूनेस्को का एक ऑर्गेनाइजेशन है उसमें एक मेंबर बनता है। आज का हमारा अगला टॉपिक होगा स्वनिधि महोत्सव। Then we will be learning about Gigamesh, ये साइंस एंड टेक का टॉपिक है। अगला टॉपिक होगा India still among countries with poor access to banking. एक वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट आया है, उस रिपोर्ट के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारा अगला टॉपिक होगा क्लाउड बर्स्ट। अभी अमरनाथ की यात्रा में वहाँ पर क्लाउड बर्स्ट हुआ है, कईयों की जान गई है, बहुत लोग लापता हैं। तो क्लाउड बर्स्ट एक जोग्राफिकल फिनोमिनन है, इसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और next topic would be lavender scare. यहाँ लेवेंडर से आप कंफ्यूज मत होइएगा, this is not a flower. Lavender scare एक यूनाइटेड स्टेट्स में नासा में एक एक्टिविटी हुआ था, उसके बारे में यहाँ पर हम जानेंगे। एक्टिविटी नहीं, ये एक एल जी बी टी कम्युनिटी के अगेंस्ट में एक साजिश रची गई थी। वहाँ पर साजिश क्या, उनको हटाया जा रहा था, उनके पोस्ट से हटाया जा रहा था, तो उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। हमारा अगला टॉपिक होगा Kerguelen hotspot and last topic of today video would be animal health summit 2022, right. So before starting the topic, please like, share, subscribe Borthakur IAS Academy YouTube channel. आप हमारे Telegram Channel को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से आपको सारे अपडेट, चाहे वो वीडियो को हो, कंटेंट के हो, टेस्ट सीरीज़ के हो, कोई भी अपडेट हो, सब कुछ वहाँ पर अवेलेबल है। और साथ ही में आप हमारे दूसरे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। And yes, of course, after subscribing Borthakur IAS Academy YouTube channel, please press the bell icon ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हमारा कोई नया वीडियो आता है। So let's start the video with the very first topic, जो कि एक पीआईबी का न्यूज़ है। यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है, India gets elected to intergovernmental committee of UNESCO 2003 convention for safeguarding intangible culture heritage. तो यहाँ पर हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो समझने वाली है यहाँ पर इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज है, और एक यहाँ पर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है intergovernmental committee of UNESCO's 2003 convention, इसके बारे में भी हम यहाँ पर समझेंगे, राइट। ये आपके जी एस वन और टू का पेपर है, इनमें आता है इंडियन हेरिटेज साइट्स और कंजर्वेशन में। सो let's see, ख़बरों में क्या है, तो ख़बरों में हमने देख चुका, हमने पढ़ा ही कि अभी हाल ही में इंडिया को intergovernmental committee of UNESCO 2003 convention में मेंबर इलेक्ट किया गया है। कौन सा साइकिल इलेक्ट किया गया है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट आप देख सकते हैं 2022 से लेकर 2026 के लिए। ये कितने साल का टेन्योर हो गया, तो ये 4 साल का टेन्योर हो गया। इससे आपको क्या पता चलता है, इस कन्वेंशन में या फिर इस ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी मेंबर को इलेक्ट किया जाता है तो वो 4 साल का उनका साइकिल होता है, बीच में उनको हटाया भी जा सकता है, अलग-अलग प्रोविजन होते हैं अलग-अलग चीज़ों के, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि इंडिया पहली बार इस, अ, कन-, कन्वेंशन का मेंबर बना है, इससे पहले इंडिया 2 बार और मेंबर रह चुका है आईसीएच कमेटी का। पहली बार 2006 से 2010 तक, नेक्स्ट टाइम 2014 से 18 तक, और इस बार 2022 से लेकर 2026 तक के लिए इंडिया को इलेक्ट किया गया है, राइट। अब हमारे लिए अगला टॉपिक जो समझना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज। तो कल्चरल हेरिटेज को लेकर हमारे दिमाग में जनरली एक मिसकॉन्सेप्शन होता है। हम कल्चरल हेरिटेज को क्या समझते हैं, कोई भी मॉन्यूमेंट समझते हैं या फिर कल-, कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स, कई सारे ऑब्जेक्ट्स हो गए, उनको हम कल्चरल हेरिटेज समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कल्चरल हेरिटेज में वो सारी चीज़ें आती हैं, सारी ट्रेडिशनल चीज़ें आती हैं, चाहे वो लिविंग एक्सप्रेशन हो या कुछ भी हो, जो कि हम अपने एंसेस्टर से इनहेरिट करते हैं और वो उनके डिसेंडेंट को पास ओवर होता है। तो मान लीजिए एंसेस्टर है, इनके कुछ जो लिविंग एक्सप्रेशन है, लिविंग स्टैंडर्ड थे, कुछ चीज़ें होती हैं, एक्टिविटी होती हैं, वो अपने डिसेंडेंट को ट्रांसफ़र करते हैं, उनको भी हम कल्चरल हेरिटेज के अंदर में काउंट कर सकते हैं। अब इसमें एग्जाम्पल में क्या हो सकता है, ओरल ट्रेडिशन हो सकता है, परफॉर्मिंग आर्ट हो सकता है, सोशल प्रैक्टिस हो सकता है, रिचुअल एंड फेस्टिवल इवेंट्स हो सकता है, ट्रेडिशनल क्राफ्ट्समैनशिप होता है। तो ये सब सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं, right. So this is what we understand by intangible cultural heritage. और ये ऑर्गेनाइजेशन जो यहाँ पर है intergovernmental committee for UNESCO 2003 convention, तो ये इन्हीं इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज को कंजर्व या फिर सेफगार्ड करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, ठीक है। अब हम बात करें intangible cultural heritage in India, तो इंडिया में कितने अभी तक कल्चरल हेरिटेज काउंट आ चुके हैं, तो यहाँ पर ईयर वाइज मेंशन किया गया है। I am not going to read them one by one, you can pause the screen and see कौन कौन से नाम हैं। रिसेंट में हम बात करें तो 2021 में दुर्गा पूजा कोलकाता में, इसको intangible cultural heritage in India में शामिल किया गया था। इससे पहले 2017 में कुंभ मेला, 2016 में yoga and so as on, you can read them, all the list is provided over here, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। अब इंडिया का इलेक्शन से अगर इंडिया इस ऑर्गेनाइजेशन में, इस कमेटी में इलेक्ट हुआ है तो उससे सिग्निफिकेंट क्या होगा, तो अब इसमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन में मदद मिलेगी। अब इंडिया क्योंकि खुद एक मेंबर है इस कन्वेंशन का, तो कम्युनिटी पार्टिसिपेशन में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पे चीज़ें स्ट्रेंथन होंगी, इंटरनेशनल कोऑपरेशन भी इनको मिलेगा। मान लीजिए अभी दुर्गा पूजा को देख लीजिए, एक ये इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है इंडिया का, तो उसमें क्या होगा, गवर्नमेंट के हेल्प से उसको प्रोत्साहित किया जाएगा, उसको बढ़ावा दिया जाएगा, उसको इंटरनेशनल लेवल तक फैलाया जाएगा ताकि दूसरे देश के लोग भी उसको जानें और उसको और अच्छे तरीके से प्रमोट करें, कंजर्व करें। साथ ही में अकेडमिक रिसर्च के लिए भी जो भी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है, इनमें अकेडमिक रिसर्च भी आसानी से हो सकेगी, क्योंकि यहाँ पर अब उनको बहुत सारे ग्रांट्स मिलेंगे, बहुत सारे फैसिलिटीज़ मिलने वाली हैं। और इसके साथ साथ ही जो भी इस कन्वेंशन के साथ मिलकर काम करना, तो इस कन्वेंशन का जो मेन मकसद है वो United Nation sustainable development goals को पाना है। United Nation Sustainable Development Goals बहुत सारे हैं, तो उनमें से एक गोल हमारा कल्चरल हेरिटेज पे भी आता है और उसके साथ अलाइन होकर काम करने में मदद मिलेगा अगर इंडिया इसमें सिलेक्ट हो गया है तो, राइट। और इसके साथ साथ ही जो ये इनके मॉनिटरिंग इम्प्लीमेंटेशन होते हैं, जो भी स्ट्रैटेजीज होती हैं, जो भी तरीके होते हैं, कैसे ये कन्वेंशन मॉनिटर करता है, कैसे ये कन्वेंशन इंप्लीमेंट करता है, उसको इंडिया क्लोजली मॉनिटर कर पाएगा। इससे पहले भी मॉनिटर किया गया, लेकिन हम जानते हैं चीज़ें समय के साथ बदलती हैं, तो उसी की वजह से यहाँ पर इंडिया को ये सारी बेनिफिट्स मिलेंगे। अब हम बात करें कुछ बेसिक्स की, तो ये जो कन्वेंशन है, the convention of United safeguard of safeguarding of intangible cultural heritage, तो ये United Nation Education Scientific and Cultural Organization, इसको 2003 में अडॉप्ट किया गया था। इस कन्वेंशन को 2003 में अडॉप्ट किया गया था। फाइनली 2006 में ये एक्शन में आया। इस कमेटी में या फिर इस कन्वेंशन में टोटल 24 मेंबर्स होते हैं, जो कि बार बार रिसाइकिल होते हैं या फिर शफल होते हैं या फिर चेंज होते रहते हैं, और उनको जोग्राफिकल इक्विटेबल रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है। जोग्राफिकल इक्विटेबल रिप्रेजेंटेशन मतलब क्या होता है, मान लीजिए ये अलग अलग देश हैं यहाँ पर, तो इनके जोग्राफिकल एरिया, इनके जो कल्चरल हेरिटेज है, तो इनके रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पर यहाँ पर ये मेंबर्स बनते हैं, राइट। और टेन्योर हम ये देख ही चुके हैं, तो ये जो टेन्योर होते हैं कमेटी मेंबर्स का, वो फोर इयर्स का टेन्योर होता है। अब इस कन्वेंशन का जो पर्पस क्या है, किस पर्पस से ये कन्वेंशन बनाया गया था, तो सबसे पहला पर्पस है to safeguard the expression of intangible cultural heritage. अब इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज जो है उसको सेफ गार्ड करना, उसको ग्लोबलाइज करना, उसको इंटरनेशनल लेवल तक पहुंचाना, ये इसका मेन मकसद है। उसके बाद जो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है उसको रिस्पेक्ट करना, उस कम्युनिटीज़ को रिस्पेक्ट करना, या फिर ग्रुप को रिस्पेक्ट करना, या फिर इंडिविजुअल को रिस्पेक्ट करना जो भी उस कल्चर या ट्रेडिशन को फॉलो कर रहे हैं। अब मान लीजिए दुर्गा पूजा है या फिर कुंभ मेला है या फिर योगा है, अगर किसी पर्टिकुलर जगह पर हो रहा है तो उसके लिए रिस्पेक्टफुल, ऐसा नहीं कि हम ये कह दें कि ट्रेडिशन है या आदम के ज़माने के बहुत पुरानी चीज़ें प्रैक्टिस कर रहे हैं, ऐसी बातें ना आए, इसको और प्रमोट किया जा सके ताकि हम अपने कल्चर को खोए ना। तो ये भी एक, एक मेजर मेजर पर्पस है इसका। इसके साथ साथ ही नेशनल और इंटरनेशनल लेवल तक इसको अवेयरनेस को बढ़ाना, जो भी इंटेंजिबल हेरिटेज है इन सभी के रिगार्डिंग पूरी तरीके से अवेयरनेस को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल तक बढ़ाना, ये एक इसका एक मेजर पर्पस है। अब इससे क्वेश्चन क्या बन सकता है, तो यहाँ पर क्वेश्चन आप देखेंगे कोडियट्टम। कोडियट्टम यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्यों बन रहा है, क्योंकि हमने देखा कोडियट्टम यहाँ पर यह है 2008 में कल्चरल हेरिटेज का एक पार्ट रह चुका है इंडिया में, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो बन नहीं सकता, इसमें मल्टीपल क्वेश्चन बन सकते हैं। आपका किसी भी टॉपिक को उठा के क्वेश्चन यहाँ पर बनाया जा सकता है। तो मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपको दिखाया गया है क्वेश्चन कैसे बन सकता है। Like consider the following statement about Kodiyattam. So it is combined dance drama conducted by Chakyars, a subcaste among Hindu who play the male caste traditionally in state of Kerala. अगला statement, the women of Nambiar caste play female roles. अब आपको अगर इस फेस्टिवल या फिर इसके बारे में पता नहीं रहेगा तो आप ये क्वेश्चन कभी अटेम्प्ट कर ही नहीं पाएंगे। So you have to read everything, every detail about these cultural heritage, ठीक है। तो यहाँ पर हालांकि आंसर यहाँ पर सीधे सीधे हैं बोथ ऑफ देम, तो यहाँ पर हम बहुत डिटेल में इसको डिस्कस नहीं करने वाले हैं।
अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक के ऊपर, स्वनिधि महोत्सव। तो हाल ही में ये द हिंदू में पब्लिश हुआ था, जीएस पेपर 2 और 3 का हिस्सा है, वेलफेयर स्कीम और गवर्नेंस। तो न्यूज़ में क्या है देख लेते हैं। Housing and urban affair minister Hardeep Singh Puri launches Svanidhi Mahotsav which will be celebrated from ninth to thirty first July. ये डेट्स हैं जिनके बीच में ये सेलिब्रेट होना है। अब ये स्वनिधि महोत्सव क्या है? तो पीएम स्वनिधि स्कीम एक लॉन्च किया गया था या फिर पब्लिश किया गया था। इस स्कीम के सक्सेस को सेलिब्रेट करने के लिए स्वनिधि महोत्सव यहाँ पर लॉन्च किया गया है, राइट। अब यहाँ पर हमारे जानने के लिए हमको क्या है, तो हम पीएम स्वनिधि स्कीम के बारे में हम थोड़ा सा डिटेलिंग देख लेते हैं, यही इसमें पूरा जानने योग्य है। तो पीएम स्वनिधि स्कीम क्या है? तो यहाँ पर पीएम स्वनिधि का फुल फॉर्म पहले आप देखिए, prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi, ये पीएम स्वनिधि का फुल फॉर्म है। ये इकोनॉमिक स्टिमुलस टू आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंडर में इसको अनाउंस किया गया था और इसका इम्प्लीमेंटेशन जून 1 2020 से जारी है। अब इसका इम्प्लीमेंटेशन या फिर इसको लॉन्च क्यों किया गया था, तो कोविड के समय में बहुत सारे स्ट्रीट वेंडर थे या फिर बहुत सारे छोटे-छोटे जो काम करते थे, उनके काम पे इम्पैक्ट पड़ा था, उनका काम पूरी तरीके से बंद हो गया था। तो उनको एक कैपिटल लोन प्रोवाइड करना, मान लीजिए कोई एक ठेले वाला है, उसको दस हज़ार बीस हज़ार की ज़रूरत हो ताकि वो अपना बिजनेस फिर से रीस्टार्ट कर सके, तो ऐसे लोगों को एक कैपिटल लोन प्रोवाइड करना ही इस पीएम स्वनिधि स्कीम का एक मेजर ऑब्जेक्टिव है, मेजर मकसद है, ठीक है। और इसके लिए लगभग 700 करोड़ रुपए का बजट सैंक्शन किया गया है। हम एम्स की बात करें तो ये 50 लाख स्ट्रीट वर्कर्स को बेनिफिट करने वाला है जो 24 मार्च 2020 से पहले या फिर उसके बाद अर्बन एरियाज़ में काम कर रहे हों। और साथ ही डिजिटल ट्रांजैक्शन को भी प्रमोट किया जाना है और इसको प्रमोट करने के लिए कैशबैक स्कीम लाया गया है। कैशबैक आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, आप गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह यूज़ करते होंगे, तो वहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन करने के कुछ कैशबैक मिलते थे, रिवॉर्ड मिलते थे ताकि आप उसको यूज़ करें। तो ये आपको ये कैशबैक क्यों देते थे? ताकि आप उन एप्लीकेशन को यूज़ करें और डिजिटल ट्रांजैक्शन को प्रमोट करें। तो यहाँ पर भी इन वेंडर्स को डिजिटल ट्रांजैक्शन प्रमोट करने के लिए बारह सौ रुपये पर एनम तक का कैशबैक भी मिलने वाला है, यानी कि लगभग सौ रुपये पर मंथ उनको एक्स्ट्रा में मिलने वाला है। तो ये पीएम स्वनिधि स्कीम के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ आउट था। फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर दस हज़ार तक का कैपिटल लोन उनको मिल सकता है जो भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, और वो एक साल तक धीमे धीमे करके ईएमआई में इसको वापस कर सकते हैं। और पहली बार में अगर वो अपना वापस कर ले जाते हैं, मान लीजिए पहली बार ने किसी स्ट्रीट वेंडर ने दस हज़ार का लोन लिया और उसको पूरा रीपे कर लिया पूरे एक साल के टेन्योर में या फिर जैसे भी वो कर लेते हैं, तो वो फिर अगली बार बीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार के बीच में लोन ले सकते हैं अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, ठीक है। और साथ ही में अगर टाइमली पेमेंट कर दिया जाता है तो यहाँ पर दस हज़ार किसी ने लोन लिया और एक साल के अंदर अगर वो लोन पे कर देते हैं, पे कर देते हैं।
तो उनको सात परसेंट पर एनम के हिसाब से जो भी इंटरेस्ट का सब्सिडी है वो उनके अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के हिसाब से आ जाएगा क्वार्टरली। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए किसी ने दस हज़ार का लोन लिया, अब लोन पे हमेशा आप जानते हैं इंटरेस्ट लगता है, कोई भी इंटरेस्ट मान लीजिए दस परसेंट का इंटरेस्ट हो तो साल भर में उनको दस परसेंट एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। लेकिन गवर्नमेंट यहाँ पर कह रही है अगर आप टाइमली लोन पे कर देते हैं तो आपको सात परसेंट जो इंटरेस्ट का जो भी है वो आपको सब्सिडी के रूप में वापस मिल जाएगा, यानी कि अल्टीमेटली उनको तीन परसेंट देना पड़ेगा। ये मैं यहाँ पर दस परसेंट एग्जाम्पल ले रहा हूँ, जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट हो उस केस में सात परसेंट यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ठीक है। और कोई अगर जल्दी पे कर देता है तो उसके लिए कोई पेनल्टी नहीं है। लोन वगैरह में आप जल्दी अगर लोन पे कर देते हैं तो पेनल्टी होती है, क्योंकि लोन क्यों दिया जाता है, ताकि बैंक्स जो है कुछ पैसे कमा सकें। लेकिन अगर आप उनको पहले ही लोन दे देंगे तो उनको इंटरेस्ट मिलने से रहा, अगर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा तो वो कुछ पैसे कमा नहीं पाएंगे, ठीक है। So this is the feature of this Svanidhi scheme. अब यहाँ पर देख लेते हैं पीएम स्वनिधि बेनिफिशरीज जो हैं उनके फैमिलीज़ को और उनको अगर वो लोन लेते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ गवर्नमेंट के वेलफेयर स्कीम्स का वो हिस्सा बन जाते हैं, जैसे कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana, registration under building under construction, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, national food security act, Janani Suraksha Yojana, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। तो ये सारे योजना, ये जितने सारे स्कीम्स हैं, इन सारे स्कीम का लाभ उनको डायरेक्टली मिल जाएगा अगर वो इस तरीके का कोई लोन लेते हैं गवर्नमेंट से, ठीक है। So this was all about this topic. हम क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन क्या बन सकता है। तो प्रधानमंत्री street vendor Atmanirbhar Nidhi scheme recently is launch by which ministry. अब यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री नहीं होगा, ministry of housing and urban affair हमने स्टार्टिंग में न्यूज़ में ही देखा, ministry of housing and urban affairs, तो इस मिनिस्ट्री के द्वारा ये स्कीम लॉन्च किया गया है। अगला है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और नेक्स्ट है नन ऑफ this. तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी। और मेंस के लिए यहाँ पर क्वेश्चन आ सकता है, इशू जो भी रिलेटेड टू डेवलपमेंट है, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ है, स्ट्रीट वेंडर्स को लेकर क्या हो सकती हैं, तो उन पॉलिसी के अंदर में आप स्कीम को मेंशन करके अपने आंसर को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, right. Moving to next topic, A I boost rural connectivity and health care. ये पीआईबी में पब्लिश न्यूज़ है, ये गीगा मेश के बारे में यहाँ पर बात करेंगे हम। GS paper three science and technology का पार्ट है ये। तो हम आइए देख लेते हैं खबरों में क्या है और ये गीगा मेश है क्या। तो पीआईबी में भी बताया गया है कि लगभग पाँच पंद्रह गाँव से ज़्यादा को सीमलेसली कनेक्शन मिल सकता है, मतलब कि एक बहुत ही फ्लूइड, बहुत ही फास्ट इंटरनेट कनेक्शन मिल सकता है, वो भी वायरलेसली। और ये क्यों मिल सकता है, क्योंकि फोर जी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, फोर जी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड हो गया है, यूज़र्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, इसकी वजह से कंजेशन हो गया है और जो अफोर्डेबल इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो गाँव में नहीं पहुँच पा रहा है, फोर जी महंगा भी हो गया है। तो इसी के लिए एक नया टेक्नोलॉजी का इजाद किया गया है, गीगामेश। गीगामेश एक वुमेन लेड स्टार्टअप एस्ट्रोम के द्वारा बनाया गया है। इन्होंने एक ऐसा वायरलेस टेक्नोलॉजी का डेवलप किया है, ऐसा बनाया है जो कि एक आपके जो वायर्ड कनेक्शन होते हैं, आप घर में देखे होंगे आपके पास अगर इंटरनेट लगा है या फिर अगर वाईफाई आपने लगवाया है तो एक वायर्ड कनेक्शन होता है। ऑप्टिकल फाइबर से सारे कनेक्शन आते हैं, फिर इंटरनेट आते हैं। तो वायर्ड में क्या होता है, इंटरनेट का स्पीड बहुत फास्ट होता है कंपेयर टू वाईफाई, ठीक है। तो यहाँ पर जो वाईफाई जो टेक्नोलॉजी है, गीगा मेश टेक्नोलॉजी को बनाया गया है, वो लगभग इसी के आसपास स्पीड प्रोवाइड कर सकेंगे और कॉस्ट जो होगा एक fraction of this, uh, wired cable का होगा, ठीक है। मान लीजिए अगर दस रुपये में आपको एक जी बी मिल रहा है, एग्जाम्पल बता रहा हूँ, इसको सीरियस मत लीजिएगा, दस जी बी, दस रुपये में एक जी बी मिल रहा है तो यहाँ पर एक रुपये में आपको एक जी बी मिल सकता है। ये पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी के हेल्प से। और गीगा मेश को बनाने में एस्ट्रोम जो कि वुमेन लेड स्टार्टअप है, इनको सपोर्ट करने वाले ऑर्गेनाइजेशन है A I and robotic technology park, और अगला ऑर्गेनाइजेशन है technology innovation hub at Indian Institute of Sciences. तो ये दो ऑर्गेनाइजेशन मिलकर एस्ट्रोम के साथ गीगा मेश टेक्नोलॉजी को डेवलप कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं, राइट। फीचर्स की बात करें तो ये दुनिया का पहला multi beam E band radio का यूज़ करने वाला टेक्नोलॉजी है और ये एक टावर से मल्टीपल टावर्स को इंटरनेट प्रोवाइड कर सकता है। मान लीजिए यहाँ पर आपको टावर दिखाया गया है, ये गीगा मेश टावर है मान लीजिए, तो इस टावर से आपको कई टावर में इंटरनेट अच्छे स्पीड में इंटरनेट प्रोवाइड करने की कैपेसिटी है। लगभग दो G B P S speed ये अलग-अलग टावर्स में एक साथ ही प्रोवाइड कर सकता है और रेंज इसका क्या है, दस किलोमीटर का रेंज है। So this is very good thing about this technology. अगर हम बात करें एप्लीकेशन की तो ये पुलिसिंग में यूज़ हो सकता है। पुलिसिंग में कैसे यूज़ हो सकता है, ए आई के यूज़ करके फेशियल रिकग्निशन कर सकते हैं, सेंट्रल डेटाबेस से मैच कर सकते हैं, सी सी टी वी के फुटेज से मैच कर सकते हैं और जो भी क्राइम होते हैं उनको रोका जा सकता है। एग्रीकल्चर में यूज़ आ सकता है। अब इंटरनेट देखिए आज के ज़माने में हर जगह यूज़ हो रहा है। एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजीज़ हैं, कई सारे मशीन्स हैं, कई सारे डेटा है, डेटा कलेक्शन वगैरह है, उसमें काम आता है। एजुकेशन को टोटली आजकल देख रहे हैं हम ऑनलाइन शिफ्ट हो रहा है पूरी तरीके से। इवन आप अभी पढ़ रहे हैं यूट्यूब पर तो ये भी एक इंटरनेट की मदद से ही पढ़ रहे हैं। अगर आपके पास इंटरनेट ना रहे then you won't be able to watch this video, right. Health care में भी इंटरनेट का बहुत ही ज़्यादा उपयोग होने लगा है। So there are many places, many segments जहाँ पर इंटरनेट का यूज़ धीमे धीमे बढ़ने वाला है। इसीलिए internet connectivity throughout the country बहुत ही ज़रूरी है। फॉर that very purpose रोज़ नए नए इनोवेशन, रोज़ नए नए टेक्नोलॉजीज़, इससे बहुत तेज़ी से काम किया जा रहा है। गवर्नमेंट बहुत सारे स्कीम्स निकाल रही हैं, इसीलिए इसमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा एफर्ट्स दिए जा रहे हैं। क्वेश्चन की बात करें तो टेक्नोलॉजी, अब ये मैश टेक्नोलॉजी क्या है, इससे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। एप्लीकेशन क्या है, उससे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। इवन फीचर्स क्या हैं, तो ये अलग-अलग पॉइंट यहाँ पर उठा के एक एमसीक्यू बना सकते हैं। आपका मेंस क्वेश्चन में भी आ सकता है। तो you have to learn about giga mesh. अगर आप देख रहे हैं अक्सर क्वेश्चन में देखिए, एम, प्रीलिम्स में आपके कई बार एक टर्म के बेसिस पे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। जैसे एल टी ई एक बार क्वेश्चन में आया था। अब जिनको एल टी ई या वोल्ट एल टी ई पता हो, फोर जी टेक्नोलॉजी था, वो तो आंसर कर ले जाएंगे, जिनको नहीं पता है they will not be able to answer. उसी तरीके से गीगा मेश है, ये भी एक टर्म है, तो टर्म के बेसिस पे क्वेश्चन कभी-कभी बहुत ईजी क्वेश्चन आ जाते हैं। So you should not leave those questions. Moving further to next topic, India still among countries with poor access to banking. World report का एक, वर्ल्ड बैंक का एक रिपोर्ट आया है ये आपके जीएस पेपर थ्री का हिस्सा है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के अंडर में, राइट। तो वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट क्या कह रहा है? It is stating that more than half of the population is without access to banking lives in seven developing countries. यानी कि साठ डेवलपिंग कंट्रीज़ ऐसे हैं जिनके अगर हम पॉपुलेशन की बात करें, मान लीजिए सौ लोग ये पूरे सात देश में रहते हैं, इसमें से सिर्फ पाँच पचास लोगों के पास बैंकिंग है, पचास लोगों के पास कोई बैंक अकाउंट नहीं है, ठीक है। तो यही कहने का यहाँ पर मतलब है। ये डेटा मैंने एक शॉर्ट करके बता दिया, हालांकि सात कंट्रीज़ का पॉपुलेशन तो बहुत ज़्यादा हाई है, तो it's not an actual estimate, it's just an example, right. Moving further, news में क्या है, तो इंडिया भी उन सात कंट्री का एक पार्ट है जिसमें फॉर्मल बैंकिंग का एक्सेस लोगों के पास नहीं है। इंडिया के लिए कुछ स्पेशल फाइंडिंग्स भी की गई है, जैसे कि इंडिया में फॉर्मल बैंकिंग ना होने का कारण क्या है। पहली बात तो एक ट्रस्ट बिल्डअप नहीं हो पाता है। अभी भी गांव में बहुत ज़्यादा लोग रह रहे हैं, उनको टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ नहीं पता है, वो बैंक जाने से डरते हैं क्योंकि बैंक में इतना पेपर वर्क होता है, कितनी सारी चीज़ें होती हैं, तो उसके वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है और सबके पास इसीलिए बैंक अकाउंट्स अभी तक नहीं है। हालांकि आधार के वजह से अभी अस्सी परसेंट ऑफ एडल्ट, जो कि दो हज़ार ग्यारह में पैंतीस परसेंट था, इतने लोगों के पास बैंक अकाउंट है। सौ में से अस्सी एडल्ट के पास अभी इंडिया में अकाउंट्स अवेलेबल हैं। और साथ ही में बायोमेट्रिक साथ जब वो ट्रांजैक्शन होने लगा, कैश टू बायोमेट्रिक ट्रांजैक्शन होने लगा, तब से जो पेंशन का लीकेज था वो सैंतालीस परसेंट तक कम हुआ है। पेंशन लीकेज मतलब क्या होता है, पहले क्या होता था, किसी के यहाँ पेंशन आ रहा है, मान लीजिए उनका डेथ भी हो गया तो लगातार वो पेंशन निकालते रहते हैं। हालांकि ऐसे केसेस में फंस भी जाते हैं लोग, लेकिन होता था ऐसा। लेकिन अब क्या हो रहा है, बायोमेट्रिक चीज़ें हो रही हैं, तो ये लीकेज जो है पूरी बहुत हद तक इसको रोका जा सका है, ठीक है। वर्ल्ड बैंक ने ये भी बताया है कि इंडिया में जित हाफ से ज़्यादा जो बैंक अकाउंट है वो इनएक्टिव है, मतलब लोगों के पास अकाउंट तो है लेकिन उसका वो यूज़ नहीं कर रहे हैं, जो कि double the average rate of developing country है। मतलब डेवलपिंग कंट्रीज इकॉनमीज की बात करें तो उनका डबल यहाँ पर सिनेरियो है, बाकी सब कंट्रीज़ में इतना बुरा हाल नहीं है। हम मेजर हाईलाइट्स की बात करें इस फाइंडिंग की, वर्ल्ड बैंक के फाइंडिंग या फिर वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस तक सेवेंटी सिक्स परसेंट एडल्ट के पास बैंक अकाउंट है, चाहे वो बैंक अकाउंट हो या फिर रेगुलेटेड इंस्टीट्यूशन में उनका कुछ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो, कुछ ना कुछ उनके पास है, चाहे फ़ोन में है, मोबाइल पे है, जैसे भी होता है ना, वो फाइनेंस से रिलेटेड उनके पास इंस्ट्रूमेंट्स ऑलरेडी हैं। लेकिन सब सहारन अफ्रीकन की बात करें तो वहाँ पर सिर्फ यंग एडल्ट्स के पास चालीस परसेंट तक का बैंकिंग एक्सेस है। चालीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास बैंक एक्सेस नहीं है। मतलब कि अगर सब सहारन अफ्रीकन बात करें तो पंद्रह से चौबीस साल लोगों के पास बैंक एक्सेस की कमी है। अगर सौ लोग हैं इस एज ग्रुप में तो सिर्फ साठ लोगों के पास बैंक अकाउंट है, चालीस लोगों के पास नहीं है। वहीं हम बात करें यूरोपियन और सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में तो वहाँ पर ओल्डर एडल्ट्स के पास बैंक अकाउंट्स की कमी देखी गई है। और यहाँ पर क्या देखिए, यंगर, यहाँ पर पंद्रह से चौबीस साल लोगों के पास कमी देखी गई है, सौ में से साठ लोग के पास है, चालीस लोग के पास बैंक अकाउंट नहीं है। वहीं यूरोपियन कंट्रीज़ में एडल्ट्स के पास अकाउंट है, लेकिन जो बच्चों के पास या फिर यंग एडल्ट के पास अकाउंट्स नहीं है, ठीक है। और ग्लोबल फिंडेक्स डेटाबेस दो हज़ार वन के हिसाब से वुमेन के वुमेन ऐसी हैं जिनके पास बैंक अकाउंट नहीं है, मतलब अनबैंक्ड जो है वुमेन ही हैं मैक्सिमम। अगर हम इन परसेंटेज में भी अगर और फर्दर क्लासीफाई करें तो वुमेंस का नंबर ज़्यादा आएगा। Brazil, China, Kenya, Russia, Thailand, इनमें अकाउंट का जो ओनरशिप है बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन वहाँ पर भी वुमेंस जो हैं, जो वुमेंस की संख्या है जिनके पास अकाउंट नहीं है वो ज़्यादा है। ठीक है, अब वुमेंस जो हैं फॉर्मल बैंकिंग सेक्टर से एक्सक्लूड होने का जो मेन रीज़न है, उनके पास कोई ऑफिशियल फॉर्म ऑफ आइडेंटिफिकेशन नहीं है। अब के ज़माने में तो हालांकि सबका बन रहा है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, हर सबके पास एक ना एक आइडेंटिफिकेशन है। लेकिन पहले के ज़माने में अगर आप देखेंगे, आपके घर में अगर बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे पेरेंट्स नहीं हैं तो आपकी मम्मी के पास हो सकता है कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ ना रहे। जब से आधार कार्ड आया है तब तो वेल एंड गुड, लेकिन उससे पहले उनके पास कोई भी एक ऑफिशियल आइडेंटिफिकेशन नहीं था। हाँ, वोटिंग आईडी कार्ड होता था, लेकिन वोटिंग आईडी कार्ड में बहुत सारे धांधलेबाजी होती थी, बहुत ज़्यादा सही इन्फॉर्मेशन नहीं होता था, तो वो भी एक तरीके से माना नहीं जाएगा, right. So this was the major finding of this report. अब इससे क्वेश्चन क्या बन सकता है? Discuss the various challenges and significance of financial inclusion for Indian economy and also mention the steps taken by Indian government towards financial inclusion. Financial inclusion में क्या-क्या स्टेप लिए गए हैं, तो हम अभी हमें यहाँ पर जो बात की है कि बहुत सारे गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स आए हैं जिसके थ्रू नए नए अकाउंट्स खोले जा रहे हैं। फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब कि लोगों को मेन स्ट्रीम फाइनेंस में लाना, यही फाइनेंशियल इंक्लूजन होता है। ठीक है, तो ये एक मेन सा क्वेश्चन है, इसको आप लिख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक के ऊपर। ये है क्लाउड बर्स्ट के बारे में, फिजिकल ज्योग्राफी का ये हिस्सा है, जीएस पेपर वन का पार्ट है। अभी हम हाल ही में देखा कि अमरनाथ कैंप्स में एक क्लाउड बर्स्ट हुआ, बहुत ज़्यादा फ्लड, फ्लड आया, जिसमें बारह से ज़्यादा लोग की मौत हुई और पच्चीस से ज़्यादा इंजर्ड हो गई। इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज़ है पंद्रह जुलाई का। ये अब रोज़ का अपडेट अलग-अलग आता है, लेकिन मैंने वहाँ से ये उठाया है क्योंकि यहाँ पर हमको ये कितने लोग मरे, कितने लोग बचे या फिर जो भी हुआ उनके बारे में हमको डिस्कस नहीं करना है। We have to learn about the phenomena, what is this cloud burst. ठीक है, तो यहाँ पर खबरों में ये रहा कि फ्लैश फ्लड, जो कि फ्लैश फ्लड की वजह से बहुत ज़्यादा लैंडस्लिप हुआ है, कहाँ पर हुआ है? बाल्टल बेस कैंप में, सेंट्रल कश्मीर, गांडरबल एरिया में। तो यहाँ पर फ्लैश फ्लड आया। फ्लैश फ्लड मतलब कि वो अचानक से बाढ़ आ जाना, इसको ही हम फ्लैश फ्लड कहते हैं। इसके डेफिनेशन की बात करें तो sudden surge in water levels generally due to flowing of an intense spell of rain, मतलब कि बहुत अचानक से बहुत तेज़ी से बहुत ज़्यादा बारिश हो जाना, उसके वजह से बाढ़ आ जाना, उसको हम फ्लैश फ्लड कहते हैं। अब ये होता क्यों है? ये मतलब कि बहुत तेज़ी से लोकलाइज एरिया में छोटे से ड्यूरेशन के लिए बहुत तेज़ी से बारिश होती है, जिसके वजह से कभी-कभी क्या होता है, सीवरेज जो होता है, जो ड्रेनेज होता है वो चोक हो जाता है। ये भी एक मेजर रीज़न है फ्लडिंग का। और साथ-साथ ही बारिश बहुत तेज़ी से होता है तो बहने के लिए जो स्पेस होता है वो बहुत कम होता है, तो पानी ओवरफ्लो होता है। पानी ओवरफ्लो को ही हम फ्लैश फ्लड कहते हैं। तो फ्लैश फ्लड का नज़ारा कुछ आप ऐसा देख सकते हैं, पूरा जो गाँव का गाँव पूरा डूब जाता है, पूरा एरिया जो है डूब जाता है, तो इसको हम फ्लैश फ्लड कहते हैं।
अब क्लाउड बर्स्ट क्या होता है? तो क्लाउड बर्स्ट इसको बादल फटना भी कह सकते हैं, बादल फट गया। तो क्लाउड बर्स्ट होता क्या है कि एक्सट्रीम अमाउंट ऑफ रेनफॉल होता है शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में, मतलब कि बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा बारिश हो जाता है कहीं पर। और कभी-कभी वहाँ पर हेल थंडरस्टॉर्म भी, मतलब कि बहुत तेज़ से गड़गड़ाहट की आवाज़ भी आती है इस बारिश के साथ। और हम डेफिनेशन की बात करें इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हिसाब से, cloud burst is an unexpected precipitation exceeding 100 millimetre और 10 centimetre per hour over geographical region approximately 20 to 30 square kilometres. यानी कि 20 से 30 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में अगर 10 सेंटीमीटर या 100 सेंटीमीटर मिलीमीटर का रेनफॉल हो जाता है कुछ ही घंटों में, या फिर पर आवर का ये मेजरमेंट है 10 सेंटीमीटर 100 मिलीमीटर पर आवर के हिसाब से रेनफॉल होता है, तो उसे हम क्लाउड बर्स्ट कहेंगे। ठीक है, जनरली ये हिमालयज़ और वेस्टर्न घाट में देखने को अक्सर मिल जाता है। रीज़न क्या है इसका? रीज़न बहुत सिंपल है। हिली एरिया में क्या होता है, क्लाउड्स जो होते हैं बहुत सैचुरेटेड होते हैं। मान लीजिए पहाड़ है, हिमालय है या फिर वेस्टर्न घाट्स हैं, तो यहाँ पर जो क्लाउड्स होते हैं कभी-कभी सैचुरेटेड होते हैं, लेकिन फिर भी वो बारिश मतलब पानी बर, बरसते नहीं हैं। यहाँ पर कंडेंस होंगे, सैचुरेटेड होंगे, लेकिन बारिश यहाँ पर नहीं हो पाती, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत तेज़ी से वार्म करंट ऊपर तरफ मूव कर रहा होता है। वार्म करंट ऊपर तरफ मूव कर रहा होता है, इसमें भी वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, इसके वजह से ये नीचे रेनफॉल नहीं हो पाता है, ये यहीं पर रह जाता है। तो ये जो अचानक से ऊपर की तरफ वार्म करंट का मूवमेंट होता है वाटर ड्रॉपलेट्स के साथ, ऊपर जाके यहाँ पर ये वाटर ड्रॉपलेट्स ऐड ऑन हो जाते हैं, तो ये क्लाउड जो होता है बहुत हैवी हो जाता है। हैवी क्यों हो जाता है? यहाँ पर पहले से ही पानी था, कंडेंस्ड था यहाँ पर, और यहाँ पर नीचे से जो मॉइस्चर है जाके ऊपर ऐड ऑन हो गया, तो उसके वजह से क्या होता है, ये अचानक से यहाँ पर होल हो जाता है। होल क्या मतलब कि अचानक से बारिश बहुत तेज़ी से एक ही एरिया में हो जाता है। इसी फिनोमिनन को हम क्लाउड बर्स्ट कह देते हैं। ठीक है, अब कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, तो फ्लैश फ्लड अभी हमने देखा अमरनाथ में, उसके बाद लैंडस्लाइड। अब जहाँ बारिश होगी, जहाँ बहुत ज़्यादा पानी बहेगा तो लैंडस्लाइड्स होनी है। लैंडस्लाइड मतलब कि ज़मीन का खसकना, पहाड़ी एरिया में अक्सर ज़मीन खसक जाती है। मड फ्लो, इरोजन होगा, लैंड केविंग मतलब कि ज़मीन पे ही गुफे बन जाएंगे क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा मिट्टी कट कट के कट कट के वहाँ पर लैंड केव्स बन जाएंगे, right. So this is the main reason over here. अब क्वेश्चन यहाँ पर क्या बन सकता है, cloud burst means it refers to sudden and copious rainfall over a small area of time for some time. तो ये एक आपका आंसर सही है। और भी ऑप्शन देख लेते हैं। It refers to 50 millimetre rain over a period of time. तो हमने देखा वहाँ पर कितना था, 100 मिलीमीटर या 10 सेंटीमीटर, तो ये ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जा रहा है। It is cause by rapid condensation of very high clouds, तो ये भी आंसर नहीं है। क्यों यहाँ पर कैसे फॉर्म होता है हमने देखा, कंडेंसेशन तो पहले से हो रखा है ऊपर में, नीचे यहाँ से जब हैवी ये वार्म स्ट्रीम्स जाते हैं क्लाउड्स को, ये रेन ड्रॉप्स को लेके, वहाँ पर जब हैवी हो जाता है उसके बाद वहाँ पर अचानक से रेनफॉल हो जाता है, तो वही क्लाउड बर्स्ट होता है। और it refers to thunderstorm with little rain, यहाँ पर ये ऑप्शन अगेन गलत हो जाएगा क्योंकि लिटिल रेन नहीं होता, बहुत ज़्यादा रेन होगा तभी तो हम वहाँ पर क्लाउड बर्स्ट कह रहे हैं।
So this was all about this topic. अब बढ़ते हैं हम अपने अगले टॉपिक के ऊपर जो है लेवेंडर स्केयर्स। ये आपके जीएस पेपर 2 का हिस्सा है, सोशल जस्टिस में आता है। ये इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल पब्लिश हुआ है। तो यहाँ पर लेवेंडर स्केयर नाम का एक फिनोमिनन है या फिर एक्टिविटी है जो कि हाईलाइट हो रहा है। अब ये क्यों हाईलाइट हो रहा है यहाँ पर हम जानेंगे। और आप ये भी जानते हैं कि जेम्स वेब नाम का जो एक स्पेस सैटेलाइट है वो भी काफ़ी चर्चा का विषय रहा है। चर्चा का विषय इसलिए रहा है क्योंकि जेम्स वेब टेलीस्कोप ने अभी तक का सबसे स्पेस के सबसे क्लियर इमेज प्रोड्यूस किए हैं, इसीलिए चर्चा का विषय रहा है। तो जो भी कंट्रोवर्सीज रही हैं इससे रिलेटेड वो उसको खबरों में आना ही था। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं वो क्या चीज़ है। तो हाल ही में हमने देखा कि जो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है वो क्रिटिसिज्म में आ गया। क्रिटिसिज्म में क्यों आ गया, किसने किया? तो L G B T Q community ने ये क्रिटिसाइज़ किया कि इस टेलीस्कोप का नाम जेम्स वेब नहीं होना चाहिए था। इसी के ऊपर पूरा क्रिटिसिज्म है, इसी के ऊपर पूरा बवाल हो रहा है। अब ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, उसके पीछे का कारण है लेवेंडर स्केयर्स। अब ये लेवेंडर स्केयर्स क्या है उसको हम जानेंगे, उसके बाद हम सारी चीज़ें जानेंगे। तो नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ का समय था जब यूनाइटेड नेशन में गवर्नमेंट ऑफिशियल्स में जो भी L G B T Q community के लोग थे, जो भी ऑफिशियल पोस्ट पे थे, उनको हटाने की कोशिश की जा रही थी, उनको मार्जिनलाइज़ किया जा रहा था। क्यों किया जा रहा था? क्योंकि गवर्नमेंट को लगता था वहाँ के कि ये सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी थ्रेट हैं। क्यों है? क्योंकि उस समय तक ये बहुत common L G B T Q community बहुत कॉमन नहीं था, और कॉमन ना होने की वजह से ऐसे लोगों को डर रहता था कि इनके सीक्रेसी या फिर इनको अगर रिवील करके इनसे कोई भी इंफॉर्मेशन निकाला जा सकता है। तो ऐसे लोगों को इसीलिए बड़े-बड़े पोस्ट से हटाया जा रहा था। और उसमें जेम्स वेब नाम के जो साइंटिस्ट रहे हैं, जो कि नासा के हेड थे, उन्होंने एक बड़ा मेजर रोल प्ले किया था। इसी की वजह से सारा बवाल है। अब एल जी बी टी कम्युनिटी चाहती है कि स्पेस सैटेलाइट का नाम, सॉरी स्पेस टेलीस्कोप का नाम जेम्स वेब नहीं होना चाहिए। अब जेम्स वेब कौन थे? जेम्स वेब मैंने बताया नासा के हेड रहे हैं 1961 से 1962 तक, और लेवेंडर स्केयर में इन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। अब यहाँ पर लेवेंडर फूल का नाम है तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। It is an term given to that marginalisation of L G B T Q community और फिर एम्प्लॉयज़, ठीक है। इवन 2021 में चार एस्ट्रोनॉमर ने यूएस में लिखा भी कि जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का नाम साइंटिफिक अमेरिकन कर दिया जाए, लेकिन हालांकि वो डिस्कशन का बात है। और ये भी कहा जाता है कि इसमें जेम्स वेब का पर्सनल कोई इंटेंशन नहीं था, पर्सनल कोई हाथ नहीं था। गवर्नमेंट ने ऐसे चीज़ें जारी की थी कि वहाँ पर इन्वेस्टिगेट किया जाए, इंटरग्रेट किया जाए और गे मेन और लेस्बियन वुमेन्स को वहाँ से हटाया जाए, फेडरल गवर्नमेंट से हटाया जाए, और एक तरीके का वो पॉलिसी बन चुका था उस समय। लेकिन कुछ भी कहा जाए, लेकिन जेम्स वेब ने उसमें एक एक्टिव रोल प्ले किया था, इसीलिए यहाँ पर सब लोग इसके अगेंस्ट में हैं, राइट। अब हम इमेजेस की बात करें तो देखिए कितने खूबसूरत, कितने क्लियर इमेजेस इस टेलीस्कोप ने लिए हैं। तो इसी की वजह से ये चर्चा का विषय रहा है और इससे रिलेटेड जो भी कॉन्ट्रोवर्सीज़ हैं वो भी ऊपर उठ के आई हैं। इससे क्वेश्चन क्या बन सकता है? Identify the statement associated with the term lavender scares recently use news. तो पहला है क्या है? The marginalisation of L G B T Q employees working in U S government, तो ये तो पहला सही है। फेलियर ऑफ लेवेंडर कल्टीवेशन, अब लेवेंडर कल्टीवेशन मतलब क्या होगा, कोई प्लांट है तो ये प्लांट से रिलेटेड यहाँ पर नहीं है, so this is wrong.
Four line plant bug garden flea hopper, again ये कोई लिविंग और बॉडी नहीं है तो ये भी गलत हो गया। नन ऑफ the तो है नहीं क्योंकि हमारा ऑप्शन ए सही है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, right. Moving to next topic, ये भी ज्योग्राफी का हिस्सा है, जीएस पेपर वन का आता है। Study of study gains new insight into fundamental question in geology. ये डाउन टू अर्थ में न्यूज़ पब्लिश हुआ है। अब न्यूज़ में क्या है वो हम देख लेते हैं। एक साइंटिस्ट की टीम है जो कि Goa based national centre for polar and ocean research में एक नया स्टडी उन्होंने प्रोड्यूस किया है और टेक्टोनिक मूवमेंट्स को लेकर उन्होंने एक नया खोज किया है, नया इन्फॉर्मेशन पाया है, ठीक है। अब टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होता है, I hope you are well aware of this tectonic plates. Tectonic plates दो तरीके की होती हैं, continental tectonic plates and oceanic plates. उससे पहले आपको जानना होगा अर्थ। अर्थ हमारे, अगर हम बात करें अर्थ के डिवीजन का, तो अर्थ बेसिकली तीन सेक्शन में डिवाइड रहता है। सबसे पहले सेक्शन को हम कहते हैं क्रस्ट, ठीक है। क्रस्ट का जो हाइट होता है तीस से चालीस किलोमीटर होता है, मतलब कि अगर इसकी बात करिए सरफेस हमारा, इससे तीस से चालीस किलोमीटर गहरा खोद देंगे तब तक हमारा क्रस्ट होता है। वहीं अगर ओशनिक एरिया है तो ओशनिक एरिया से दस किलोमीटर का होता है। ऐसा नहीं है जहाँ पर ओशियन, मान लीजिए ये लैंड है, ये ओशियन है, अगर मैं एग्जांपल लूँ सरफेस का, तो ये अगर ओशियन है और ये लैंड है, यहाँ से अगर हम चालीस किलोमीटर, तीस चालीस किलोमीटर तक गड्ढा खोदते हैं तो ये हमारा पूरा क्रस्ट का हिस्सा आता है। और यहाँ से इस ओशियन के बेड से अगर हम दस किलोमीटर तक खोदते हैं तब भी हमारा क्रस्ट का हिस्सा बना रहेगा, राइट। उसके बाद हमारा अगला जो लेयर आता है वो आता है मेंटल का। मेंटल का जो थिकनेस होता है टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड किलोमीटर्स का होता है, बहुत ही थिक होता है। और यहाँ पर इनके बीच में ही जो सारे टेक्टोनिक प्लेट्स होते हैं यहीं पर रहते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा जो लास्ट का एरिया आता है वो आता है कोर। कोर का जो एक इन्फॉर्मेशन अगर हम फैक्ट की बात करें तो ये पूरे अर्थ का सिक्सटीन परसेंट वॉल्यूम होल्ड करता है, लेकिन अगर मास की बात करें तो थर्टी थ्री परसेंट मास होल्ड करता है। रीज़न क्या है? क्योंकि इसमें मेटालिक मेटल जो है मोल्टेड फॉर्म में अवेलेबल होते हैं, इसलिए ये हैवी होता है, राइट। और टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होते हैं, तो जितना लैंड सिस्टम है, अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ा होगा, फिजिकल ज्योग्राफी, तो उसमें आपने देखा होगा कि इनिशियल पीरियड में पूरा एक बड़ा सा लैंड मास था, चारों तरफ पानी था, फिर धीमे धीमे लैंड्स ब्रेक होके मूवमेंट करने लगे। मूवमेंट क्यों करते थे? क्योंकि टेक्टोनिक प्लेट्स, बड़े बड़े टेक्टोनिक प्लेट्स होते थे, वो पानी पे या फिर मैग्मा पर फ्लोट करते थे। और आज का जो करंट वर्ल्ड है वो एक दिन में नहीं बना है, बहुत टाइम धीमे धीमे घिसक के बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर स्टडी में क्या पाया गया है या फिर स्टडी क्या किया गया है, तो जैसा कि मैंने बताया नीचे आ, क्या कहते हैं, लिथोस्फीयर के नीचे हमारे क्या होता है, वल्कनिक एक्टिविटीज़ होती हैं। वल्कनिक एक्टिविटी क्यों होती हैं? क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा लो डेंसिटी के मैग्मा या फिर प्लूम्स होते हैं। तो मान लीजिए अगर मैं इमेज में देखूँ तो ये हमारे प्लेट्स हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स, ये हमारे बहुत सारे मैग्मा हैं। मैग्मा क्या कोशिश करता है? मैग्मा कोशिश करता है कि ऊपर आके वल्कनिक इरप्शन करे। वल्कनिक इरप्शन मतलब कि वल्कनोज बनाए। वल्कनोज बने एक ज्वालामुखी, तो जो वल्कनोज होते हैं बहुत ज़्यादा मैग्मा बाहर निकलता है।
यहाँ चाहे पानी में हो चाहे धरती पे हो, अलग-अलग जगह पे वल्कनोज होते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है कि ज़मीन फाड़ के या फिर यहाँ पर क्रैक्स उनको नहीं मिलता है कि बाहर निकल सकें। तो एक ऐसा फिनोमिनन होता है कि जो लावा है इस लिथोस्फीयर या फिर इस टेक्टोनिक प्लेट में क्या होता है, वो चिपक जाते हैं नीचे में, ठीक है। मान लीजिए ये टेक्टोनिक प्लेट है, यहाँ पर पूरा मैग्मा भरा हुआ है, अभी बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है लेकिन नहीं निकल पा रहा है। तो एक फिनोमिना ऐसा आएगा कि अपने निकलने की कोशिश में बर्स्ट तो हो जाएगा, लेकिन बर्स्ट होने के बाद वो चिपक जाएगा, यहाँ पर चिपक जाएगा। उसके बाद ये टेक्टोनिक प्लेट के साथ जहाँ जहाँ मूव करेगी वो मूव करेगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या आता है कि टेक्टोनिक प्लेट के साथ जो ये जो प्लूम्स हैं या फिर जो लावा है कितना दूर तक ड्रैग होके जा सकते हैं, इसी से रिगार्डिंग अभी फाइंडिंग में पाया गया है। क्या पाया गया है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो, अ, प्लूम्स पाया गया है, ये एक इग्नियस रॉक का सैंपल को स्टडी किया गया है। ये 90 east ridge of Indian Ocean में पाया गया है, ये इग्नियस रॉक का स्टडी करके पाया गया है। और यहाँ पर ये 90 ईस्ट डिग्री रिज क्या है, तो ये एक एसेस्मिक रिज है जो कि 90 डिग्री पैरेलल है। किसके पैरेलल है? East longitude of Indian Ocean के। अगर लेंथ की बात करें तो 5000 किलोमीटर का लेंथ है इसका, और विड्थ की बात करें तो 200 किलोमीटर का विड्थ है। जो मेजर तीन टाइप के रॉक होते हैं, इग्नियस मैग्नेटिक रॉक होते हैं, और इसमें सेडिमेंट्री रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक भी एक पार्ट होता है। तो स्टडी किसका किया जा रहा है? इग्नियस रॉक का स्टडी किया जा रहा है। और उसमें पाया गया कि जो ये कर्गुलन हॉटस्पॉट है वहाँ से प्लूम्स मूव करके इंडियन ओशन में आ गए हैं। अब ये मूव कैसे करके आ गए हैं वो हम आगे समझेंगे, क्योंकि हम जानते हैं, हमने देखा कि प्लेट टेक्टोनिक्स लगातार मूव कर रहे हैं। तो इंडियन ओशन या फिर इंडिया का जो भी, अ, टेक्टोनिक प्लेट्स हैं वो भी अपनी जगह से नीचे से मूव करते हुए ऊपर नॉर्थवर्ड्स मूव किए हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर ये प्लूम्स, जब यहाँ पर कम्बशन हो रहा था, जो मैग्मा है, अगर हम बात करें, एक मिनट आपको ऐसे समझ में आएगा, ये मान लीजिए हमारा अर्थ है, ठीक, यहाँ पर अगर इंडिया पहले के समय में यहाँ रहा हो, यहाँ पर वल्कनिक इरप्शन होने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन नहीं हुआ, और इसमें यहाँ पर जो प्लूम्स हैं जो इकट्ठा हो गए इस प्लेट में। अब लगातार हम जानते हैं कि मूव कर रहा था इंडिया नॉर्थवर्ड्स के ऊपर, क्योंकि अभी का पोजीशन हम इंडिया का देखें तो यहाँ पर कहीं आता है, तो अपने साथ इन प्लूम को ड्रैग करके कहाँ तक ले आया है, ये स्टडी है कुल मिला के यहाँ पर, राइट। ये हम यहाँ पर देख लेते हैं लोकेशन 90 डिग्री ईस्ट रिज, यहाँ पर ये सारे प्लूम्स पाए गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको ज़्यादा क्लियरली समझ में आएगा। यहाँ पर इंडिया, इंडिया लैंड मास है, ये धीमे धीमे मूव कर सकता 16 सेंटीमीटर पर ईयर या फिर 5 सेंटीमीटर पर ईयर मूव करते हुए धीरे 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 नॉर्थ की तरफ जा रहा है। लेकिन साथ ही में यहाँ पर कुछ प्लूम्स यहाँ पर जो इसके लैंड मास में या फिर इसके टेक्टोनिक प्लेट में नीचे के जो लैंड मास चिपक गए थे वो धीमे धीमे इसके साथ आगे चले आ रहे हैं और 2000 किलोमीटर तक ऊपर ये खींच के चले आए हैं, राइट। अब इससे क्वेश्चन क्या बन सकता है, ये कर्गुलन हॉटस्पॉट से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है। The Kerguelen hotspot is a volcanic hotspot at Kerguelen Plateau in southern Indian Ocean, और the Kerguelen Island are administratively part of Indian southern and Antarctic land. तो इसमें पार्ट वन तो सही है, लेकिन पार्ट टू में एक गलती है यहाँ पर, ये फ्रेंच हो जाएगा या फिर फ्रांस हो जाएगा। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट वन ओनली राइट, ठीक है। Moving to our last topic, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का ये हिस्सा है जीएस पेपर टू का, एनिमल हेल्थ समिट। तो न्यूज़ में क्या रहा है, तो recently union minister of fishery, animal husbandry and dairying inaugurated the first Indian animal health summit of 2022 in Delhi. तो ये ऐसा पहला एनिमल हेल्थ समिट रहा है जो कि Indian chamber of food and agriculture के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है। ठीक है, अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव सिंपल सा है, एनिमल के हेल्थ को मॉनिटर करना है। अब मॉनिटर क्यों कर किया जा रहा है? क्योंकि एनिमल के हेल्थ से, एनिमल के इलनेस से क्या होता है, ह्यूमंस में भी कुछ ज़्यादा बीमारियां ट्रांसफ़र हो जाती हैं। जैसे कि अभी हम कोरोना देख रहे हैं, कोरोना बैट से निकला हुआ है, मंकी पॉक्स है, मंकी से निकला हुआ है। तो बहुत सारा इलनेस जो होता है वो इंसानों में भी फैल जाता है और एनवायरनमेंट और एनिमल के ऊपर बहुत ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा इंसान डिपेंडेंट होते हैं। कैसे डिपेंडेंट होते हैं? जैसे डेयरी कर रहे हैं, डेयरिंग कर रहे हैं, या फिर दूध निकाल रहे हैं, या फिर घोड़े का यूज़ कर रहे हैं, तो एनिमल के ऊपर इंसान डिपेंडेंट होते हैं, तो उनके बीमारियों को मेंटेन करना, सही करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। इसके लिए समिट ऑर्गेनाइज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट था। ठीक है, तो ये सब यहाँ पर हम देख लिए। अब मैंने बताया जैसे कि one in five people are dependent on production of animal for the income and livelihood. तो ये कितना इंपॉर्टेंट है आप यहाँ पर देख सकते हैं। पाँच में से एक लोग होते हैं एनिमल्स के ऊपर पूरी तरीके से डिपेंडेंट होते हैं अपने लाइवलीहुड के लिए। दो हज़ार पचास तक सत्तर परसेंट एडिशनल एनिमल प्रोटीन चाहिए होगा लोगों को फीड करने के लिए। ठीक है, तो इसीलिए ये एनिमल हेल्थ समिट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब इससे क्वेश्चन आपके बन सकते हैं एनिमल हेल्थ से रिलेटेड। और एक बात और इंपॉर्टेंट है, World Organisation for Animal Health ने एक सौ सत्रह इलनेस नोटिफाई किए गए हैं, लिस्ट किए गए हैं, और पचास वाइल्ड लाइफ इलनेस को भी, अ, लिस्ट किया गया है, जो कि एक मेजर कॉन्सिक्वेंसेस होता है लाइफ स्टॉक और पब्लिक हेल्थ के लिए, मतलब इंसानों के हेल्थ के लिए और जानवरों के हेल्थ के लिए भी ये पचास इलनेस बहुत ज़्यादा मेजर कॉज होता है। ठीक है, so this was all about this news. Thank you for watching today's video. I hope आपको सारे कॉन्सेप्ट, सारे फैक्ट समझ में आ गए हैं। Still if you have any doubt you can always write down in the comment box. Keep watching Borthakur IAS Academy YouTube channel. Please subscribe, like and share. और हाँ, नोटिफिकेशन आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you once again for watching. See you next video with new topic. Till then, goodbye.